शादी से पहले कुछ लोग कुछ ऐसी गलतियाँ कर बैठते हैं कि वह गलतियाँ शादी होने के बाद तक भी उन लोगों का पीछा नहीं छोड़ती हैं। तो दोस्तों, जीवन के अंदर कभी भी ऐसी गलती ना करें जो आपका पीछा शादी होने तक भी करती रहे। आखिर क्या हुआ था आज की घटना में? मामा बना कंस, भांजी से ही करने लगा वह उल्टी सीधी हरकत और शादी के बाद भी उसने अपनी भांजी को बुलाया और भांजी नहीं मानी तो पति को भेज दी उसकी नग्न वीडियो। उसके बाद जो होता है इस घटना के अंदर पूरी जानकारी आप जानेंगे तो आप भी दांतों तले उंगलियाँ दबाकर रह जाएँगे। आखिर क्या हुआ था इस घटना के अंदर पूरी जानकारी यहाँ पर लेने वाले हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूँ सुदेश कुमार और Tirchhi Baat चैनल में आपका स्वागत है। यह घटना Uttar Pradesh ke shikohabad की है। shikohabad के अंदर एक सुमन नाम की लड़की जो कि 22 साल की है, अपने माँ-बाप के साथ रहा करती, पढ़ाई लिखाई किया करती और अब वह जवान हो रही है धीरे धीरे। उनके घर पर एक अनिल नाम का शख्स आया करता है जो कि सुमन का मामा लगा करता है रिश्ते में, लेकिन अनिल सुमन की ही हम उम्र का है, यानी कि एक दो साल उससे बड़ा है। वह घर आता है, घर वाले भी उसको उसका वेलकम करते हैं, कोई उनको परेशानी भी नहीं है। धीरे धीरे समय गुजरता है तो कई बार अनिल और सुमन की नज़रें मिल जाया करती हैं और अब एक दिन अनिल देखता है कि सुमन घर पर अकेली है तो उसके कमरे में जाकर वह उसके साथ कुछ ऐसी हरकतें करने लगता है जो उसको अपनी भांजी के साथ नहीं करनी चाहिए थी। लेकिन सुमन भी उसके ऊपर मोहित थी और फिर अनिल उसके साथ संबंध बनाने लगता है। दोस्तों, संबंध इन दोनों के बन जाते हैं और अब यह जो मामा था अनिल, यह उसका वीडियो भी बना लेता है। वीडियो बनाने के बाद अब वह वापस चला जाता है। अभी सुमन को पता नहीं था, सुमन तो सोच रही थी कि आज तो बड़े ही मौज मस्ती की है, लेकिन उसको क्या पता था कि यह तो जी का जंजाल बनने वाला है। अब एक दिन और आता है अनिल और आकर के सुमन से कहता है कि मुझे तुम्हारे साथ संबंध बनाने हैं। फिर से वह संबंध बनाने लगता है। इसी तरह से मामला चल रहा होता है। अब कुछ दिन गुजरने के बाद सुमन की सगाई कर दी जाती है। उसकी शादियों की तैयारियों में सुमन के माँ-बाप जुट जाते हैं। तो कुछ दिनों के बाद उसकी शादी बड़े धूमधाम से की जाती है और सुमन दुल्हन बन करके अपने पति के साथ अपने ससुराल चली जाती है। वहाँ जाकर वह समझती है कि अब मुझे नया घर मिल गया और पहले मौज मस्ती उस मामा के साथ कर ली, उसको तो कोई टेंशन ही नहीं थी। लेकिन दोस्तों, उसको क्या पता था कि उसकी की हुई गलती यहाँ तक भी उसका पीछा नहीं छोड़ेगी। और ये कहानियाँ दोस्तों मैं इसलिए बताता हूँ जिससे कि नए बच्चे और बच्चियाँ हैं वह अपने ऊपर कंट्रोल रखें, ऐसी कोई हरकत ना करें जो आपके जीवन को नासूर बना दे, क्योंकि कई गलतियां ऐसी होती हैं जो जीवन भर पीछा नहीं छोड़ती हैं। तो इन चीज़ों से दूर रहें। अब यहाँ पर क्या होता है, जो उसका मामा होता है उसका फ़ोन आने लगता है। वह कहता है कि तुम्हें आना होगा मुझसे मिलने के लिए। लेकिन लड़की सुमन कहती है कि अब तुम मेरा पीछा छोड़ दो, अब तो मेरी शादी हो गई है, अब तुम मुझसे दूर रहो। लेकिन मामा अनिल को तो लत लग चुकी थी उस लड़की की। वह बार बार उसके पास फ़ोन करता, सुमन उससे मना कर देती। तो अब वह जब सुमन उस अपने मायके आती है तो सुमन से मिलने के लिए आता है और उससे कहता है कि तुम मेरे कहने से आई नहीं। सुमन कहती है कि अब मैं कैसे आऊँगी, मेरा घर बस चुका है, तुम मुझसे दूर रहो। लेकिन जो मामा होता है वह उसको एक वीडियो दिखाता है, जिस वीडियो के अंदर सुमन और अनिल के संबंध बन रहे थे। यह वीडियो देखकर सुमन घबरा जाती है और परेशान हो जाती है। वह कहती है तुमने ये क्या किया? तो दोस्तों अनिल कहता है और क्या करता, क्योंकि मैंने तुझे काबू में करने के लिए किया था। लेकिन सुमन समझ रही थी कि बस ऐसे मौज मस्ती है। मौज मस्ती आज उसका जी का जंजाल बन चुकी थी। अब कहता है अनिल कि तुम्हें आना होगा, वरना यह वीडियो मैं तुम्हारे पति को भेज दूंगा। अब दोस्तों जो सुमन होती है उसके साथ अनिल वहीं पर संबंध बनाता है और उसके बाद जब तक मायके में रहती है उसके साथ संबंध बनाता है। उसके बाद सुमन फिर से अपने ससुराल चली जाती है और फिर से अनिल का फ़ोन आता है कि तुम्हें आना होगा मुझसे मिलने के लिए। लेकिन ससुराल में पाबंदियां होती हैं, वहाँ से ऐसे सुमन अभी नहीं आ सकती थी, नई नवेली थी, तो सुमन मना कर देती है। तो दोस्तों अनिल कहता है कि मैं ये वीडियोस फोटोज़ तुम्हारे पति के फ़ोन पर भेज रहा हूँ। सुमन को लगता है कि ये वैसे ही कह रहा है, ऐसे भेजेगा नहीं, इसकी भी तो बदनामी होगी। लेकिन दोस्तों अनिल वह वीडियोस और फोटोज़ अपनी सुमन भांजी के पति के फ़ोन पर भेज देता है। जैसे ही सुमन का पति उस वीडियो को देखता है, फोटोज़ को देखता है, तो वह बौखला जाता है। आकर के सुमन से कहता है तुम ऐसी हो, तुम करेक्टरलेस हो, ऐसा जीवन रहा तुम्हारा शादी से पहले। और उसके बाद वह अपने माँ बाप को बता देता है। घर में पूरा कलेश होता है और सुमन को घर से निकाल दिया जाता है। सुमन रोती रोती अपने मायके आती है और अपने माँ बाप को बताती है और वह वीडियो भी दिखाती है। माँ बाप पहले तो सुमन के ऊपर ही थप्पड़ मारते हैं कि तुमने हमारे विश्वास का हनन किया, तुम इस लड़के के साथ मुंह काला करती थी, हमें नहीं पता था कि हमारी परवरिश में ही कमी है। लेकिन दोस्तों माँ बाप तो माँ बाप होते हैं। फिर वह अपनी बेटी को साथ लेते हैं और पुलिस थाने में जाकर रिपोर्ट दर्ज करवाते हैं अनिल के खिलाफ। पुलिस तुरंत अनिल को पकड़ती है, क्योंकि पुलिस के पास तो सबूत भी थे, और उसको अरेस्ट करके उसको जेल में डाल दिया जाता है। उसके बाद दोस्तों सुमन को उसके ससुराल भेजने के पूरे तरीके आजमाए जा रहे हैं, लेकिन जो सुमन का पति है वह बिल्कुल भी उसको अपने पास रखने में राजी नहीं है। पंचायतें हो रही हैं, देखते हैं उसके बाद क्या फैसला आता है। इस तरह के कृत्य हो जाते हैं जब हम कोई भी कार्य बिना सोचे विचारे, बिना सोचे समझे कर बैठते हैं। दोस्तों जीवन बहुत छोटा सा है, इसमें अगर हम ऐसी ऐसी गलतियां करके चलेंगे तो जीवन में जो रस है, जीवन को जीने का संपूर्ण आनंद है, वो कैसे लेंगे? इन गंदी कुत्ते बिल्लियों की हरकत को अगर हम करेंगे तो जीवन के अंदर जो पूर्णता होती है, जीवन जो सद्भावना का जीवन होता है, और जीवन के आनंद की हम कैसे यहाँ पर फिर एंजॉय कर सकते हैं? नहीं कर पाएंगे दोस्तों, जीवन को नहीं जी पाएंगे, सद्भावना से भी नहीं जी पाएंगे, ना ही ऊपर वाले का नाम ले पाएंगे और ना ही अपने जीवन को सफल बना पाएंगे। तो जीवन में कभी भी ऐसे गंदे घृणित कार्य ना करें, यह आपके जीवन को बर्बाद करके रख देते हैं। दोस्तों, आपको यहाँ पर जो भी कुछ कहना चाहे मैं अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अगला प्रोग्राम बहुत जल्दी फिर से लेकर आऊँगा किसी सच्ची घटना के ऊपर। तब तक आप खुश रहें, सावधान रहें। जय हिंद, जय भारत।